एक और नया दिन और एक और नई गाड़ी, और आज हमारे सामने है Next Generation 2022 Brezza, जो कि बहुत ही अच्छे नए लुक के साथ लॉन्च हुई है इस टाइम पे। और इसको प्रॉपर बोल सकते हैं हम कि ये कॉम्पैक्ट एसयूवी अब ये अच्छी लगती है क्योंकि इसका जो लुक एनहांसमेंट करी है कंपनी ने वो काफ़ी अच्छी करी है। काफ़ी जगहों में ये बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है अपने साइज़ और लुक की वजह से, बिकॉज इसका जो साइज़ अब इन्होंने डिज़ाइन चेंज किया वो काफ़ी अच्छा कर दिया है डिज़ाइन। अब कंपनी इसके साथ जो ये पहली बात मैं आपको बता दूं, ये जो वेरिएंट है ये एल एक्स आई वेरिएंट है बेस मॉडल brezza का, और इसके अंदर कंपनी जो प्रोवाइड करती है एज अ स्टॉक वो ये प्रोजेक्टर हेडलैम्प प्रोवाइड करती है जो हेलोजन आते हैं, जिसमें इसमें पायलट लैम्प यहाँ पे मिलता है और जो आपको इंडिकेटर है वो यहाँ मिलते हैं। ये जो आप स्ट्रिप देख रहे हो ये अलग से एसेसरीज़ लगवाई गई है ओनर के थ्रू। बाकी ये जो फॉग लैम्प भी है ये भी एज अ एसेसरीज ही है और एल एक्स आई में कोई फॉग लैम्प आपको नहीं मिलता। साथ ही साथ ये जो क्रोम है ये मिल जाता है आपको कंपनी से। बाकी जो इसका इंजन है जो कंपनी इसमें प्रोवाइड कर रही है, वो इसमें इंजन जो प्रोवाइड कर रही है कंपनी वो हाँ चौदह सौ बासठ सीसी, मतलब पंद्रह सौ सीसी का इंजन, जिसको स्पेसिफिकली अगर हम बोलें तो चौदह सौ बासठ सीसी का इंजन है ये, और जो कि सौ बी एच पी निकालता है और एक सौ छत्तीस एन एम का टॉर्क, जो काफ़ी पावरफुल इंजन है एक सम सब कॉम्पैक्ट एस यू के हिसाब से। और बाकी ये इसका कुछ लुक है कि कैसा इन्होंने इंजन आपको प्लेस करके दिया है इस कार के अंदर, जो कि काफ़ी कॉम्पैक्ट तरीके से इसको प्लेस किया है। कोई अननेसेसरीली कोई जगह ऐसे छोड़ नहीं रखी, हर चीज़ जगह का यूज़ कर रखा। और काफ़ी भारी इसका मेरे को ये बोनट लगा। और आपको सबसे अच्छी बात कि इसके अंदर इतने साइलेंट इंजन के बाद भी कंपनी ने इसके अंदर आपको क्लाइडिंग दे रखी है, इंसुलेशंस दे रखी हैं, तो काफ़ी अच्छा मेरे को लगा कि कंपनी ध्यान दे रही है, ऐसे खुला छोड़ के नहीं आपको दे रही कि भाई ग्यारह लाख रुपए के आप बेस मॉडल ही चाहे क्यों ना ले रहे हो, बट एक आपको प्रीमियमनेस कंपनी ज़रूर प्रोवाइड कर रही है। और बाकी पीछे से कुछ यहाँ पे भी इन्होंने कंपनी ने आपको क्लाइडिंग दे रखी है, इंसुलेशंस दे रखी हैं कि अंदर इंजन में कम से कम इंजन की साउंड जाए। बाकी अब चेक करते हैं इसका साइड लुक। साइड लुक से कार कुछ ऐसी दिखती है, जिसके अंदर जो एलॉय व्हील आप देख के बोल सकते हो कि यार ये तो टॉप मॉडल लग रही है। यस, मेरे को भी पहले लगा था कि ये टॉप मॉडल ही है क्योंकि फ्रंट में भी फॉग लैम्प दिख रहे थे, बट जब मैंने ध्यान से ओनर से पूछा तो उसने बताया कि भाई ये एल एक्स आई वेरिएंट है, ये टॉप मॉडल नहीं है। बट ये जो एलॉय व्हील्स हैं जो सोलह इंची के कंपनी प्रोवाइड कर रही है टॉप मॉडल के अंदर, जो कि दो सौ पंद्रह बाई साठ प्रोफाइल इसकी जो है वो एज ए एसेसरीज लगवाई गई है ओनर के थ्रू शोरूम से ही इसके अंदर। तो इसकी वजह से एक साइड लुक से तो बिल्कुल कह नहीं सकते आपकी ये अपना बेस मॉडल लग रही है। साथ ही साथ कंपनी ने बहुत अच्छा काम किया कि भाई बेस मॉडल में आपको फेंडर पे इंडिकेटर नहीं दिया, इंडिकेटर आपको ओ आर वी एम पे ही दिया, वो भी एल ई डी। तो ये भी काफ़ी अच्छा एक अपने को फीचर मिल जाता है कि आपको बेस मॉडल का वो लगेगा नहीं कि यार मैंने बेस मॉडल लिया है कहीं से भी, बिल्कुल ही बढ़िया लगेगा कि यार टॉप मॉडल ही लेके आया हूँ मैं। साथ ही साथ कंपनी इसमें 48 लीटर का, 48 लीटर का फ्यूल टैंक प्रोवाइड कर रही है, जो कि काफ़ी अच्छी माइलेज निकाल देता है। क्यों? क्योंकि माइलेज निकालने के लिए इसके अंदर स्मार्ट हाइब्रिड जो सिस्टम है, टेक्नोलॉजी है, वो डाली गई है, जिसके थ्रू एक और सेमी बैटरी आपको मैं दिखाता हूँ वो सेमी बैटरी कहाँ है। वो सेमी बैटरी, एक और बैटरी ड्राइव को ड्राइवर साइड जो सीट है उसके जस्ट नीचे प्लेस है। अगर आपको दिख रही हो तो यहाँ पे ये जो बॉक्स है वो दिखेगा नहीं, हाँ ये दिखी आपको, तो ये जो बैटरी है सेमी बैटरी वो यहाँ प्लेस है, जिसकी वजह से इसको सेमी आपको स्मार्ट हाइब्रिड इसको कहते हैं। तो ये है इसका कुछ पीछे से लुक जो कंपनी ऐसा कुछ प्रोवाइड कर रही है इसमें। पीछे से इसके अंदर सबसे अच्छी बात है कि बेस मॉडल में ही आपको एलईडी लाइट मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छा एक ऑप्शन आपको मिल जाता है कि यार बेस मॉडल लेके भी मैंने कहा ना आपको कि कुछ काम करवाओ और इसको आप टॉप मॉडल में कन्वर्ट करवा सकते हो। जो आपको इंडिकेटर मिल रहा है वो आपको हेलोजन ही मिल रहा है और रिवर्स गियर भी, बट आपको जो ब्रेक लाइट है जो वो प्रॉपर आपको रेड कलर में बहुत ही स्मोकी एक इफेक्ट के साथ आपको एलईडी लाइट मिल रही है। brezza इन्होंने बीच में लिखा हुआ है, बाकी मारुति सुजुकी का लोगो। आपको वाइपर और डीफॉगर इसमें नहीं मिलते बेस मॉडल में, क्योंकि भाई बेस मॉडल है तो आपको कंपनी ने एलईडी लाइट ही दे दी, वो एक बहुत अच्छा किया। बाकी ये तो इतना तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, बट कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं भी करना पड़ेगा, क्योंकि इन्होंने शार्क फिन एंटीना जो एक टॉप मॉडल का फीचर होता है वो इन्होंने बेस मॉडल में ही प्रोवाइड कर दिया। स्पॉइलर इंटीग्रेटेड मिलता है हाई माउंट स्टॉप लैम्प के साथ, जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। पीछे से लुक इसका कुछ प्रॉपर ऐसा है, जिसके अंदर ये जो क्लाइडिंग आप देख रहे हो ये सिर्फ टॉप मॉडल में आती है, ये भी ऐसा एसेसरीज लगी हुई है। बाकी बूट स्पेस की बात करें तो सबसे अच्छी बात एक और कि कॉम्प्रोमाइज़ मैंने कहा ना इस गाड़ी में नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर भी रिक्वेस्ट सेंसर आपको मिलता है, ये भी बहुत अच्छी बात है। और 328 लीटर का मैसिव बूट स्पेस मिलता है आपको, 328 लीटर एक सब कॉम्पैक्ट एसयूवी के हिसाब से बहुत ही अच्छा बूट स्पेस आपको कंपनी ऑफर कर देती है इसके अंदर। बाकी दूसरी एक चीज़ और कि भाई आपको लैंप और मिल जाता है, वाइट लाइट नहीं आती, लाइट हेलोजन ही आती है इसके अंदर, बट ओनर ने इसके अंदर वाइट बल्ब लगवा रखा है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है इसकी कि चलो आपको 328 लीटर का बहुत अच्छा बूट स्पेस भी मिल जाता है। साथ ही साथ ये आपका कुछ ऐसा स्टेपनी है इसका, जो कि इसकी 16 इंची में मिल रही है, 215 60 16 इसकी स्टेपनी आपको मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छा है कि आपको अंडर साइज़ नहीं मिल रहा टायर स्टेपनी का। टूल किट आपको ये मिल रही है प्रोवाइडेड, और बाकी फर्स्ट एड किट और ट्रायंगल आपको इसके अंदर मिल ही जाता है, जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा कि कंपनी ने अंडर साइज़ कुछ नहीं किया इसके अंदर, कॉस्ट कटिंग नहीं हुई मारुति के टूवर्ड्स। और बाकी बेस मॉडल में भी आपको डेडिकेटेड बूट का क्लोज़र हैंडल दे रखा है, जिसकी आराम से आप उसको पकड़ के कर सकते हो। काफ़ी मुझे अच्छी क्वालिटी लगी, जैसे brezza को, पुरानी brezza को 4 स्टार मिल रखे हैं, तो इसको भी मेरे को लगता है कि ये भी फोर स्टार आराम से करेगी, क्योंकि काफ़ी एक थर्ड वाली साउंड इसके अंदर प्रोवाइड आ रही है। लग रहा है कि हाँ भाई brezza, पुरानी वाली brezza की बिल्ड क्वालिटी इसके अंदर डाल दी गई है। तो मेरे को लगा कि हाँ भाई इसका जो बिल्ड क्वालिटी है वो पुरानी वाली brezza जैसी ही है, जिसकी वजह से ये एक अच्छा ऑप्शन है कि भाई आप सेफ, एक सेफ़ गाड़ी आप ले पा रहे हो। जैसे पुरानी brezza को फोर स्टार मिले थे एनकैप में, तो उस हिसाब से मेरे को भी लगता है कि अगर इसका भी टेस्ट होगा क्रैश टेस्ट, तो उसमें ये ज़रूर फोर स्टार करेगी, क्योंकि बिल्ड क्वालिटी मेरे को काफ़ी अच्छी लगी इस गाड़ी की अभी तक, जो मैंने बोनट और पीछे बूट स्पेस डिक्की उठाई तो उस, उसके देख के। अब इसके अंदर चेक करते हैं कि कंपनी अंदर के प्रोवाइड करती है इस एल एक्स आई वेरिएंट में। अब अंदर चेक करते हैं कि अंदर कंपनी क्या प्रोवाइड कर रही है एल एक्स आई वेरिएंट में। पहले इसका मैं लाइट बंद कर लूँ, शोर आएगा नहीं तो। हाँ, तो ऐसा कुछ इसका गेट है जो कि कंपनी प्रोवाइड कर रही है एल एक्स आई वेरिएंट में। सबसे अच्छी बात, चारों पावर विंडो आपको मिल जाती है डेडिकेटेडली, ड्राइवर साइड डोर पे भी और सारे डोर्स पे। ये बेस वेरिएंट में आ रहा है कंपनी के थ्रू। और इलेक्ट्रॉनिकली आपको एडजस्टेबल साइड मिरर मिल जाते हैं। फोल्ड आपको खुद करना पड़ेगा बाहर से मैनुअली, बट एडजस्टेबल आपको खुद एडजस्टेबल आपको मिल जाते हैं कंपनी से ही। जो डोर ड्राइवर साइड विंडो है वो आपको ऑटो अप डाउन और अप और डाउन मिल जाती है। चाइल्ड लॉक आपको विंडो मिल जाता है और लॉक और अनलॉक का फीचर आपको यहाँ पे मिल जाता है। ग्रिल आपको प्रोवाइडेड है। बेस मॉडल है तो कोई स्टीरियो और कोई स्पीकर कंपनी प्रोवाइड नहीं करती। बाकी एक लीटर की पानी की बॉटल और कुछ डॉक्यूमेंट्स या फिर आप कुछ क्लोथ रखना चाहते हो गाड़ी को साफ़ करने के लिए वो। और बाकी यहाँ पे कुछ अपॉल्स्ट्री दी तो है इन्होंने, बट समझ नहीं आ रहा कि ये कुछ कपड़ा है या फिर आपको सिर्फ और सिर्फ प्लास्टिक ही दिया गया है। मेरे हिसाब से तो मेरे को ये सिर्फ टेक्सचर टेक्सचराइज्ड प्लास्टिक लग रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ भाई कुछ आपने फैब्रिक सा चढ़ा रखा है, बट है नहीं। बाकी आपको ग्रिप के लिए प्रॉपर दे रखा है, यहाँ पे कोई वो नहीं है। आपको प्रॉपर ग्रिप करने के लिए डोर को आपको यहाँ पे गैप मिल रहा है। यहाँ पे जैसे बंद होता है, यहाँ पे बंद करने का कोई सिस्टम नहीं है। प्रॉपर आपको डोर बंद करने के लिए आप ऐसे कर सकते हो। साथ ही साथ ये इसका कुछ लुक है, फर्स्ट लुक, फर्स्ट इंप्रेशन गाड़ी में। गाड़ी में एसेसरीज़ बहुत सारी लगी हुई हैं, उसकी एक नई वीडियो आएगी, अलग से आएगी कि जो इसमें स्पेंडिंग हुई है आफ्टर मार्केट या आप बोल सकते हो शोरूम से, उसका कॉस्टिंग क्या थी और क्या क्या वो एसेसरीज़ थी जो आप एक एल एक्स आई वेरिएंट में स्मार्ट बायर बन के बजट बजट में रह के आप अपनी बेस वेरिएंट को टॉप मॉडल बनवा सकते हो बिना वायर कटिंग के। एक चीज़ मेरे को बहुत इंप्रेसिव लगी मारुति की, अब इन्होंने जो यहाँ पे देते थे ना आपको बूट और पेट्रोल का खोलने के लिए लिड, अब इन्होंने वो पीछे से ही दे दिया, यहीं से दे दिया कि आप आराम से इसको एक्सेस कर सकते हो, नहीं तो यहाँ से झुकना बहुत मुश्किल रहता था। बा, बाकी आपको ऑन एंड ऑफ मिल जाता है। आइडल स्टॉप जो मैंने आपको बताया कि स्मार्ट हाइब्रिड इसके अंदर प्रोवाइडेड है, तो वो आपको यहाँ पे मिल जाता है इसका ऑन एंड ऑफ करने के लिए। साथ ही साथ ट्रैक्शन कंट्रोल इसमें मिल जाता है बेस वेरिएंट में, तो बहुत अच्छी बात है। बाकी हेडलाइट लेवलर ये है और ऐसा कुछ है इसका डैशबोर्ड का लुक। अब अंदर बैठ के देखते हैं कि इसका डैशबोर्ड का लुक कैसा है। उससे पहले इसकी जो की है उसमें भी एक आपको मैं कह रहा हूँ ना, ये बहुत स्मार्ट गाड़ी है बेस मॉडल के हिसाब से। कंपनी कुछ की ऐसे इसकी प्रोवाइड करती है, कवर इसके ऊपर लगा हुआ है आफ्टर मार्केट, बट वैसे नॉर्मल जो की चलती हुई आ रही है मारुति की बेस वेरिएंट में वो वही की है, अनलॉक और लॉक के साथ। सेंटर लॉकिंग कंपनी से प्रोवाइडेड है, दोनों की आपको ऐसे मिल जाती हैं। मैनुअली आपको खोलना पड़ेगा, बट येट आपको सेंटर लॉकिंग मिल जाती है। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है कि आपको कम से कम centre locking company base model में भी प्रोवाइड कर रही है। अब इसका अंदर चेक करते हैं बैठ के कि इसके अंदर क्या आपको फीचर्स मिल जाते हैं गाड़ी के। ऐसा कुछ इसका स्टीयरिंग व्हील है। अब स्टीयरिंग व्हील देख के बहुत लोग बोल रहे होंगे यार ये तो बेस मॉडल नहीं है, तू बेवकूफ़ बना रहा है, बट नहीं भाई ये बेस मॉडल ही है। इसका स्टीयरिंग व्हील भी ओनर ने पूरा टॉप मॉडल का स्विच करवा रखा है कि पूरा स्टीयरिंग व्हील सिर्फ एयर बैग की असेंबली को छोड़ के बाकी जो स्टीयरिंग व्हील है वो पूरा टॉप मॉडल का लगा हुआ है brezza का, जिसमें क्रूज़ कंट्रोल दे तो रखा है बट ये एक्टिव नहीं है। सिर्फ इधर से जो म्यूज़िक कंट्रोल्स होते हैं, कॉल को उठाना, काटना, वॉइस कमांड, ये सब एक्टिव है इसके अंदर। बाकी क्रूज़ कंट्रोल एक्टिव नहीं है। प्रॉपर लेदराइज स्विच जो कंपनी से आता है वही है इसके अंदर। साथ में यहाँ पे आपको जो मिल जाता है वो आपको सिल्वर फिनिश में इसके अंदर स्टीयरिंग के अंदर ही प्रोवाइडेड है। बाकी डैशबोर्ड का कुछ ऐसा लुक है। अब आप बोलोगे यार यहाँ पे भी ओनर क्या है, ये जो वुडन फिनिश दिख रही है हमें और सिल्वर गार्निश पूरी मिल रही है, ये भी एज एसेसरीज लगी हुई है। ओनर ने कोई कसर नहीं छोड़ी इसको टॉप मॉडल बनाने की। मतलब जो जो एसेसरीज मारुति के अंदर थी इसकी साथ की, साइड साइड एसी वेंट्स पे, बीच में, हर जगह ओनर ने इसको पूरा वुडन ट्रीटमेंट दे दिया और बिल्कुल लग ही नहीं रहा। सिर्फ यहाँ से आप देख लो, अब ये बेस टॉप मॉडल में तो आता नहीं, ये सिर्फ बेस मॉडल में आता है। अब आप इसको देख के समझ सकते हो कि ये बेस बेस वेरिएंट ही है एल एक्स आई, तो ये चीज़ चेंज नहीं हो सकती। तो ये सबूत है इसका कि ये एल एक्स आई वेरिएंट ही है। बाकी तो कहीं से नहीं लग रही कि ये एल एक्स आई वेरिएंट है। और एक चीज़ और कि यहाँ पे सनग्लास होल्डर भी नहीं है, ना यहाँ पे लाइट है, तो आप इसको भी देख के कह सकते हो हाँ भाई कि ये टॉप मॉडल नहीं है। बाकी ये जो स्क्रीन है आपको, ये भी वो बाहर से लगी हुई है, ये कंपनी से नहीं आती, इसके अंदर कुछ भी नहीं आता। ये सिर्फ और सिर्फ कंपनी इसके अंदर आपको एक खाली जगह दे देती है जिसमें आप बाहर से एज एसेसरीज लगवा लो या कंपनी से उसी टाइम आप इसके अंदर कुछ लगवा लो। बाकी इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो कुछ ऐसा प्रोवाइड करती है कंपनी, ऐसा कुछ इसके अंदर जो आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो प्रोवाइड होता है। आपको आरपीएम मीटर मिल जाता है, 220 की आपको टॉप स्पीड मिल जाती है इसके अंदर। साथ ही साथ जो कूलिंग टेम्परेचर है गॉज, वो आपको मिल जाता है एक साइड, और एक साइड आपको मिल जाता है पेट्रोल का। साथ ही साथ एक साइड आपको ट्रिप का मिल जाता है, कितनी चली हुई है और ये सब ठीक। और दूसरी साइड आपको जो बेसिक सेटिंग्स है वो चेंज करने के लिए मिल जाती है। स्क्रीन ऐसी कुछ दिखती है। बाकी जो इसका एक और चीज़ एसेसरीज में लगवाई है वो आपको मैं बताऊंगा इसकी नेक्स्ट वीडियो में कि एक लाख साठ हज़ार रुपये इसके अंदर लगे हैं आफ्टर मार्केट, या आप बोल सकते हो शोरूम की एसेसरीज, जो कि इसमें स्पेंडिंग हुई है ओनर के थ्रू इसको टॉप मॉडल में कन्वर्ट करने के लिए। अब इसका पीछे का लुक चेक करते हैं कि पीछे ये क्या स्पेस प्रोवाइड करती है और क्या कुछ इसके अंदर मिलता है हमें। तो पीछे का कुछ ऐसा लुक है, गेट खोल के देखते हैं कि कंपनी गेट में क्या प्रोवाइड कर रही है। गेट में आगे की तरफ हमें पावर विंडो मिल जाती है, जो कि बेस वेरिएंट में बहुत ही अच्छा एक ऑप्शन मिल जाता है। वही सेम जो ग्राफिकल वर्क जो दे रखा है साइड पैनल में आर्म रेस्ट पे, वो भी दे रखा है पीछे भी। और non chrome normal black colour में इसके अंदर अनलॉक करने के लिए हैंडल दे रखे हैं। स्पीकर के लिए आपको पीछे भी मिल जाती है, एक लीटर की बॉटल स्पेस भी। तो एक फैमिली गाड़ी बन जाती है ये, काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है आपको। पीछे ऐसी कोई स्पेस आपको मिलती है इसके अंदर, जो कि बीच में हल्का सा हम्प है इसके अंदर, ज़्यादा बड़ा मैं नहीं कहूँगा बट ठीक है, चार बंदे पाँच चार बंदे आराम से इसके अंदर बैठ सकते हैं, पांचवा भी बच्चा एक बैठ ही सकता है। पीछे सबसे बड़ी बात एडवांटेज कि आपको बेस वेरिएंट में ही आपको एसी वेंट मिल जाता है पीछे, जो कि काफ़ी अच्छा आपको ऑप्शन मिल जाता है यार कि बेस वेरिएंट में गर्मी आपको पता ही है कितनी लगती है, पीछे तक हवा जा नहीं पाती है अच्छे से आगे वेंट्स की, तो आपको बेस वेरिएंट नहीं पीछे रेयर एसी वेंट मिल जाता है। और दूसरी एक चीज़ सबसे बढ़िया कि आपको एडजस्टेबल दोनों के दोनों हेडरेस्ट मिल जाते हैं, कि जो बेस वेरिएंट में पहले आपको अगर आपने रिव्यू देखे हों, वीडियोस देखी हों, तो मारुति बेस वेरिएंट में एल एक्स आई में कभी भी ये नहीं देती थी हेडरेस्ट, बट अब मारुति बेस वेरिएंट में भी आपको दोनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट देती है। बेस वेरिएंट में तो देती ही नहीं थी, हेडरेस्ट ही नहीं देती थी, बट अब आपको दोनों हेडरेस्ट आपको मिल जाते हैं एडजस्टेबल भी। सोचो कितना डिफरेंस है एक जनरेशन अप होने में कि भाई पहले मिलते ही नहीं थे, अब इन्होंने देना ही स्टार्ट कर दिया, वो भी एडजस्टेबल, सेमी एडजस्टेबल भी नहीं। बीच में सेंट्रल लैंप आपको कैबिन का यहाँ मिल जाता है और इस सीट कवर भी ऐसे एसेसरीज ही लगे हुए हैं। तो ये था इसका ऑल ओवर रिव्यू, जो कि मेरे टूवर्ड से था कि ये गाड़ी क्या प्रोवाइड करती है आपके कस्टमर को अपने, और एल एक्स आई के अंदर कंपनी क्या-क्या देती है फीचर्स। बाकी इसके अंदर जो मॉडिफिकेशन की एक जो व्लॉग है वो नेक्स्ट व्लॉग आएगा आपके पास, जिसके अंदर ओनर ने एक लाख साठ हज़ार रुपये लगा रखे हैं। वो आपको मैं एक एक चीज़ दिखाऊंगा कि क्या-क्या अपग्रेडेशन है इस गाड़ी के अंदर। बाकी ये क्विक वॉक अराउंड था मेरे, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कि इसके अंदर क्या-क्या मिलता है और क्या ये ऑफ़र करती है अपने ओनर को, अपने कस्टमर को, एक बायर्स को। और मेरे हिसाब से ये एक बहुत अच्छी स्मार्ट डील है। अगर बजट में रह के किसी को 11 लाख रुपए की ये गाड़ी लेनी है तो उसके लिए बहुत ही अच्छा एक स्मार्ट डील ऑफ़र करती है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो बेस वेरिएंट में आपको बहुत आराम से मिल जाएगी। जिसको अगर बेसिक एक गाड़ी लेनी होगी बिना कोई ज़्यादा फीचर्स के साथ, बेसिक अपनी रिक्वायरमेंट्स के साथ, तो वो बेसिक रिक्वायरमेंट ये गाड़ी बहुत फुल अच्छे से फुलफिल करती है। इसी के साथ ये वीडियो एंड करते हैं यहाँ पे। वीडियो को ज़रूर से लाइक करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की जल्दी से जल्दी चीज़ें पता चलेंगी कि कौन सी वीडियो कब चली। और साथ ही साथ अगर आपको अपनी गाड़ी रिव्यू करवानी है या फीचर करवानी है मेरे चैनल पे, तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक ईमेल आईडी दे रखी है, आप उस पर क्लिक करो और वहाँ पे आप मेरे को मेल कर सकते हो, अपनी गाड़ी का रिव्यू करवा सकते हो या अपनी गाड़ी फीचर करवा सकते हो चैनल पे। तो इसी के साथ वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.